हेलो एन वेलकम टो आर चैनल सुलो टेल्स और आजकी हमारी मुवी का नाम है दस्नोमेन ये एक मिस्टरी थ्रिलर साइकोलोजिकल मुवी है तो चलिए शुरू करते हैं मुवी की बेसिक प्लोट लाइन मुवी की शुरूआत में हम एलकस नाम के बच्चे को देख पाते हैं जोकी अपनी मा सैरा को बताता है के अंकल जौनस घर में आ रहे हैं जिसके बाद हम अंकल जौनस, सैरा और एलकस को डाइनिंग टेबल में देखते हैं यहां जौनस एलिक्स से कुछ हिस्टरी के सवाल पूछता है जिसका जवाब ना देने पर जौनस सैरा को जोर का तमाचम आता है और इस तमाचे के करण सैरा नीचे गह जाती है साथी में सैरा जिन कौफी बीन्स को गिन रही थी वो भी जमीन में भिखर जाती है अपनी मा को नीचे गिरा देख अलक्स उन कौफी बीन्स को उठा कर बाहर भाग जाता है और स्नो मैन बनाने लगता है जिसके थोड़ी देर बाद अलक्स खर में वापस आता है और अपनी मा को चुपके से जॉनस के साथ सोता पाता है यहाँ सेरा अलक्स को नोटिस कर लेती ह और जॉनस से कहती है कि मैं तुम्हारी वाइफ को बता दूँगी कि अलक्स तुम्हारा ना जायस बेटा है तब ही जॉनस देखता है कि अलक्स ने ये बास सुन ली थी यहां जॉनस बोलता है कि अब मैं इधर कभी नहीं आऊंगा ऐसा कहका जॉनस इन्हें छोड़कर अपनी पत्रीले इलाके की तरफ मुड जाती है यहां अलक्स अपनी मा को गाड़ी रोकने के लिए कह रहा था लेकिन सेरा अलक्स का जवाब नहीं देती इस सिचुईशन को देख अलक्स चलदी से ब्रेक लगाता है जिस कारण गाड़ी रुख जाती है गाड़ी से निकल अलक्स अपनी मा को गाड़ी से बहार निकलने को कहता है लेकिन तभी सैरा की गाड़ी नीचे पानी में धसने लगती है असल में इस चगे की बर्फ काफी कमजूर थी जिस कारण गाड़ी अब पानी में धसना शुरू कर देती है यहां अलेक्स अपनी मौम से बार बार बाहर निकलन के लिए कह रहा था नेकिन हम देख पाते हैं कि सैरा पुरी तरह से तूट चुकी थी इसलिए अब वो बस मरना चाती थी जिसके बाद सैरा की गाड़ी पानी में डूब जाती है और हम बस आलेक्स के चीकने की आवाज सुन पाते हैं और ये सीन यहीं खत्म होता है अब कहानी काफी सालों आगे बढ़ती हैं यहां हम हैरी को देखते हैं जो कि पार्क में शराप पी कर सो रहा था हैरी को जब होश आता है तब हैरी इस जगे से निकल कर अपने घर वापस आता है यहां हैरी नोटिस करता है कि उसके घर का दरवाजा खुला हुआ है जिससे देख हैरी चौकनना हो जाता है और अपनी गन लेकर आगे बढ़ने लगता है तभी हम देखते हैं कि घर में पैस्ट कंट्रोल करने फ्रेडरिक आया था और फ्रेडरिक को हैरी के घर के ओनर नहीं घर की चाबी दी थी फ्रेडरिक की बास सुन हैरी फ्रेडरिक को जल्दी काम निट्टा इसके बाद Harry घर से निकल कर Melissa की आर्ट लावरेरी को विजिट करता है असल में Melissa Harry की एकस गर्फरेंड है नेक्स सीन में हम पुलिस डिपार्टमेंट में Olga को देख पाती है जो कि पुलिस ऑफिसर्स को एक न्यू डिवाइस के बारे में बता रही थी औलगा का कहना था कि ये डिवाइस बहुत एडवांस है और इसमें recorded हर चीज 12 घंटे के बाद automatically पुलिस सर्वर में सेव हो जाएगी जो कि केसिस के डाटा को सेव रखने में help करेगा और हर एक officer के डिवाइस में उनी का fingerprint होगा जिससे कि वो ही अपने डिवाइस को own कर सकेंगे इधर औलगा की बात हैरी भी सुन रहा था असल में हैरी पुलिस डिपार्टमेंट में काम कता है और फिलाल अपने ब्रेक अप से जूज रहा है इस meeting को attend कने के बाद हैरी कैंटीन में अपना नाश्ता कता है तबी हैरी का department head Marcus हैरी के एक हपते से gap रहने का reason पूछता है जिस इसके जाने के बाद हैरी एक ladder पढ़ता है जिसमें किसी ने एक लेड़ी को मारनी के बारे में लिखा वा था और नीची snowman बना हुआ था इसके बाद रात को हैरी मैलिसा के साथ उसको घर तक छोड़ने जाता है यहां हमें पता चलता है कि मैलिसा का एक बेटा भी है जिसका को हम एक बार में नशे की हालत में देखते हैं इसके बाद सीन आता है लैना पर लैना अपने घर की तरफ जारी होती है लेकिन हम देख पाते हैं कि एक रेड़ कार लैना का पीछा कर रही थी तब ही लैना को एनी का मैसेज आता है एनी असल में लैना की बेटी है एनी को मैस उसके घर के बाहर देख पाते हैं, यहाँ एनी भी खड़की से लैना को आता देख रही थी, तब ही लैना इशारों से एनी को बताती है, कि बाहर एक स्नोमेन बना हुआ है, लेकिन एनी को लैना की कोई बास समझ नहीं आती, तो लैना एनी को अपनी और स्नोमेन की पिक क्लिक करके सेंड कर दी है और अंदर की और आने लगती है इधर हम देख पाते हैं कि वो रेड का जो की लैना का पीछा कर रही थी वो यहां मौजूद थी इसके बाद हम लैना को अपने घर में आता देखते हैं लैना के आते ही यहां लैना का पती स्टीव लैना पर लेट आने के लिए गुसा करके चला जाता है असल में स्टीव आज 8 बजे अपनी बिजनस ट्रिप के लिए निकलने वाला था लेकिन लैना के लेट आने के कारण स्टीव को 10 बजे तक रुखना पड़ा इसके बाद रात को लैना अपनी बेटी को सुलाने के बाद अपने रूम में जाकर बुक पड़ रही होती है कि तबी लैना के विंडो में कोई आइस बॉल बना कर फीकता है वही हम बिंडो के वहर एक स्नो मैन देख पाते हैं जिसका फेस लैना के घर की तरब था नेक्स सीन में हम कैतरीन और हैरी को बात करता देखते हैं असल में कैतरीन एक न्यू जॉइनी है जो की बगिन से यहां ट्रांसफर हुई है और हैरी के डिपार्टमेंट में अब कैथरीन भी काम करेगी कैथरीन से बात करते वे हैरी कैथरीन के बैग में एक पाइल नोटिस करता है जिस पर confidential लिखावा था इसके बाद सीन आता है एनी पर जो कि अपनी मा को सुबह उठते ही अवाज लगाती है पर कोई जवाब ना आने पर एनी अपने माम के रूम में जाकर देखती है और यहाँ बिंडो से एनी को बस एक स्नो मैन दिखता है जिसने लैना का स्काफ पैना हुआ था इसके थोड़ी देर बाद हैरी कैथरीन को कहीं जाता हुआ देखता है और कैथरीन से लिफ्ट मांगता है कैथरीन बताती है कि मैं एक गुमशुदा लेडी के केस की सिलसले से जा रही हूँ तो मैं अभी तुम्हें नहीं छोड़ सकती कैथरीन की बाद सुन हैरी कहता है जोकि मुझे बहुत अजीब लगा जिसके बाद मुझे एनी से पता चला कि लैना सुबह से गाब है तो मैंने इसी बारे में पूछने के लिए स्टीव को भी कॉन्टेक किया लेकिन स्टीव कर रादी अपने बिजनस के लिए चला गया था और इसलिए मैंने पुलिस को लैना की मिसिंग होने की रिपोर्ट की अब सीन आता है हैरी पर चुकि कैथरीन की कार में बैठा वा था और यहाँ हैरी कैथरीन के नोर्स और उस कॉन्फिटेंशल फाइल्स को चेक कर रहा था इस फाइल से हैरी को लैला नाम की एक लेडी की फोटो मिलती है और अब मुवी शिफ्ट होती है नौ साल पहले के टाइम में यहाँ साइमन नाम का एक बंदा इंस्पेक्टर मैरिक को बताता है कि मेरी वाइप लैला दो दिन से गाब है मेरिक पूछता है क्या लैला कुछ अजीब बीएप कर रही थी जिस पर साइमन बताता है कि लैला ने कुछ टाइम पहले ही प्रेगनेंसी डॉक्टर को विजट किया था जबकि हम दोनों के बीच में पिछले तीन साल से कोई शारेरिक संबत नहीं है मेरिक लैला और सैमन की मैगजीन फोटो को पूरा खोलता है और यहां हम देखते हैं कि लैला साइरिस की तरफ देख रही थी अब हम वापस से हैरी को प्रिजेंट में देखते हैं हैरी इस फाइल को पढ़ने के बाद बाहर निकलता है और Laina के घर की सामने एक स्नोमेन नोटस कहता है जिसके बाद Harry Annie से मिलकर Annie को कमफ़ट कराता है और पूछता है कि क्या तुमारी मॉम या डाड दोनों कल गुसे में थे तब Annie कहती है कि मॉम और डाड के कल रात भैस हुई थी लेकिन मॉम कभी डैट के बिहेवर से गुसा नहीं होती थी वहीं पापा हमेशा गुसे में रहते थे और कभी कवार तो मॉम के जाने के बाद वो रोया भी काते थे और मैंने उन्हें लास्ट वीक रोते भी देखा था यहां एनी ये भी बताती है कि स्टीव एनी को फोन नहीं रखने देता लेकिन हमें पता है कि एनी के पास एक फोन है जिससे वो लैना को मैसेज करती थी इसका मतलब लैना नहीं एनी को चुपके से एक फोन दे रखा था हम देखते हैं कि कैथरीन भी इन दोनों की बाते सीडियों में खड़ी हो कर सुन रही थी और तबी कैथरीन का फोन रिंग होता है जिससे कैथरीन यहां से चली जाती है यहां जाने से पहले हैरी आनी से पूछता है कि क्या बाहर तुमने वो स्नोमन बनाया है तो इस पर एनी इंकार कर देती है इसके बाद रात को हम कैथरीन को हैरी को उसके घर छोड़तावा देख पाते हैं यहां जाने से पहले हैरी कहता है कि लैना वापस आ जाएगी वो ज़रूर घर से भाग गई है और लैना का कोई अफैर्ट चल रहा है यह सुन कैथरीन कहती है कि लैना गाब अपने नाइट काउन में हुई होगी क्योंकि उसके सारे कपड़े घरी में थे और एक मा अपनी बच्ची को कभी ऐसे नहीं छोड़के जा सकती ऐसा कहकर कैथरीन आगे बताती है कि सेम ऐसा ही केस दो हफते पहले मेरे पास आया था और इस केस में भी विक्टम गाब हो गई थी और उस विक्टम की भी शादी अच्छी नहीं चल रही थी साथी में उस विक्टम का एक छोटा बच्चा भी था तो ये सुन हैरी कैथरीन को स्टीव से लैना के बारे में पूछताच करनी को कहता है और ऐसा कहकर हैरी यहां से चला जाता है इसके बाद हम हैरी को कैथरीन की वही फाइल पढ़ता देखती हैं जोकि उसने कार में पढ़ी थी ये फाइल असल में हैरी ने चुरा ली थी इसके बाद हम वापस से 9 साल पुराने फ्लैश पैक में इंस्पेक्टर मैरिक को देखते हैं जिसे के खबर मिलती है कि पुलिस वालों को बरफीले पहाडों के बीचों बीच एक लेडी की डेट बॉडी की खबर मिली है और उस लेडी की बादी बहुत से चील कोवे खा रहे हैं ये खबर मिलते ही मैरिक लोकेशन की तरफ जाने लगता है यहां हम Inspector Sam को भी देखते हैं जो कि Merrick का इस case में पार्टनर है Merrick बिना Sam से कॉपरेशन की उस लेडी की बॉडी की तरब पहुचता है यहां कैमरा एक बार उसी इलाके में बने स्नोमेन पर भी आता है Merrick बॉडी के पास पहुचकर अपनी गन फायर करता है जिससे सारे चील कवे भाग जाते हैं हम देखते हैं कि इस लेडी की बॉडी को टुकडो में किलर ने काट के पेक रखा था और यही फोटो हैरी अभी देख रहा था Next day morning में कैथरीन हैरी के पास आकर हैरी को confront करती है क्योंकि हैरी ने कैथरीन के फायल चुडा ली थी जिस पर हैरी कहता है कि वो फायल एक cold case है और उस फायल पर तुमारा भी हक नहीं है बलकि तुमने भी उसे चुडाया है हैरी की बास सुन कैथरीन चुप हो जाती है हैरी उस फायल में मौजूद एली नाम की एक लेडी के बारी में पूछता है तो कैथरीन बताती है कि एली भी शादी शुदा थी एली के भी बच्चे थे लेकिन उसकी शादी में लणाया होती रहती थी और फिर एक दिन ऐसे ही विंटर में छे साल पहले एली गाब हो गई जिसके बाद हैगी नाम की भी एक लेडी विंटर में गाब हो गई और हैगी की भी प्रोफाइल सेम एली की तरह थी और अब लैना नाम की लेडी भी गाब हो गई है और मुझे लगता है कि 9 साल में हुए ऐसे सारी केसिस एक दूसे से लेंक्ट है क्योंकि अभी रिसेंट हुए विक्टम का भी मडर विंटर सीजन में हुआ है कैतरीन की बात सुन हैरी कहता है कि क्या तुमने उन औरतों के पतियों से बात की थी क्योंकि 10 में से 9 ऐसे कीसिस में हस्बेंट ही किलर निकलते है कैतरीन बताती है कि मैंने इसकी जाच की थी और पता चला कि सारे ही विक्टम्स तभी मरे थे जब उनके पती कहीं बहार बहुत दूर थे और इस बात का सबूत भी उन हस्बेंट्स के पास है नेक्स सीन में हम स्टीव को देखती है यहां स्टीव से हैरी पूचताच करने आया था हैरी स्टीव से पूचता है कि कुछ दिन पहले लैना डॉक्टर वेट्सलेक से मिलने गई थी क्या आपको इसका रीजन पता है लेकिन स्टीव कहता है मुझे लैना ने इसके बारे में नहीं बताया हैरी पूछता है कि क्या लैना या तुम्हारा कोई अफैट चल रहा था लेकिन तबी एनी स्टीव को बाहर से अवाज लगाती है और अब स्टीव यहाँ से चला जाता है इसके बाद नेक्स सीन में हम मार्गरेट नाम की एक लेड़ी को डॉक्टर वेट्सले के घर में जाता देख पाती है और यह सब कैथरीन भी चुपके से देख रही थी अब नेक्स्टे हम ओलेक को गेम खिलता देखती है और यहां ओलेक को सपोर्ट करने हैरी भी मैलिसा के साथ आता तबी इस चके मैथियास भी आ जाता है मैथियास असल में एक डॉक्टर है मैथियास को देख मैलिसा मैथियास के लिए कुछ खाने लेने चली जाती है मैलिसा के जाने के बाद हैरी मैथियास को बताता है कि मैं कई रातों से सू नहीं पा रहा हूँ तो इस पर मैथियास हैरी को online medicines prescribe कता है फिर हम रात को ओलेग और हैरी को बस में देखते हैं ओलेग यहां अपनी मा के प्रती अपनी गुस्से को वो हैरी को बता रहा था लेकिन हैरी बताता है कि मैलेसा ये सब बस तुमारे अच्छे के लिए कर रही है और वो बस तुम्हें एक अच्छी परवरिश देना चाहती है और इसलिए मुझे उसने छोड़ा और मैथियस के साथ रिलेशन्शिप में आई क्योंकि मैं हमेशा जिम हमारे साथ उस ट्रिप में जाऊंगा इस बात को सुन और बहुत खुश होता है फिर नेक्स सीन में हम इन दोनों को एक कॉंसर्ट अटेंड करता हुआ देख पाते हैं कि तभी बीच में हैरी को पुलिस डिपार्टमेंट का एक अचिंट मैसेज आता है तो इस मैसेज को और मैथ्यास और मैलिसा को बताता है कि मैं औलेक के साथ औलेक के स्कूल ट्रिप में जाने वाला हूँ इसे सुन मैलिसा थोड़ी हैरान होती है क्योंकि हैरी ने कभी भी औलेक की प्रति अपनी जिम्मेदारी को जाहिर नहीं किया था फिर नेक्स टे हम हैरी को कैथरीन के साथ मैक्स के घर की तरफ जाता देख पाते हैं रास्ते में कैथरीन हैरी को बताती है कि लेसलाई ने दो बार शादी की थी और लेसलाई एक सेल्फ एंप्लोईड है साथी में लेसलाई का कोई बच्चा भी नहीं है इसके बाद अब ये दोनो लैसलाई के घर पहुंच जा दी है असल में ये जगा एक बुचर खाना था जो कि लैसलाई चला दी थी कैतरीन और हैरी को यहाँ पर मैक्स की वाइप लैसलाई मिलती है जो कि जिन्दा और सही सलामत थी तो ये देख लैसलाई से कैतरीन पूचती है कि क्या आपका कोई बच्चा है जिस पर लैसलाई मना कर देती है लैसलाई की बाद सुन कैतरीन और हैरी यहाँ से ये सोच कर निकल जाती है कि शायद मैक्स या फिर किसी ने ये एक गंदा मजाग किया था कैतरिन और हैरी के जाने के बाद लेजलाई मैक्स को कॉल करके कहती है कि वो बच्चा मेरा है और मैं उसके साथ कुछ भी कर सकती हूँ और आइंदा से ऐसा मजाग मत करना ये सब कहकर लेजलाई कॉल कट कर देती है कॉल कट होने के बाद लेजलाई को ऐसा फील होता है कि कोई कमरे में आया है यहाँ लेजलाई देखती है कि वोड के उपर एक छोटे बच्ची का मैनिक्विन रखावा था कि तभी एक अंजान आदमी लेजलाई पर हमला कर उसे इंजेक्शन से बिहोश कर देता है जिसके बाद वो अंजान आदमी लेजलाई के सर को अपनी वायर जैसी मशीन से काट कर अलग कर देता है वही रास्ते में कैथरीन को दुबारा से पुलिस डिपार्टमेंट का कॉल आता है और इससे कैथरीन को पता चलता है कि लेजलाई दुबारा से गाब है तो कैथरीन सूचती है कि ये वही वापस से कोई मजाख होगा लेकिन फिर हैरी के कहने पर कैथरीन और हैरी वापस से लेसलाइक के घट जाने लगते हैं तब इन दोनों को लेसलाइक की टुइन सुजैन मिलती है जो कि इन दोनों को बताती है कि मैंने ही लेसलाइक के गाब हो पुर्णे लगता है और हैरी को बर्फ में किसी के पैरों के निशान मिल जाती है जिसका पीछा कर हैरी एक टरनल जैसे जगे पर पहुँचता है और यहां नीचे बीचो बीच हैरी को लैसलाई का सिर दिखता है जिसके बाद इस जगे सारी पुलिस डिपार्टमेंट आकर लै करा दिया क्योंकि लैसलाई दो हस्पेंट से अल्रेडी डिवॉस थी और लैसलाई को नहीं पता था कि उसके बच्चे का बाप कौन है और इसका रीजन ये भी था कि लैसलाई के बहुत लोगों के साथ अफैस थे वहीं वापस से हम उस टरनल को देखती है जहां लैसलाई क सर था यहां लैसलाई का सर उस स्नो मैन की बॉड़ी के उपर रखावा था आगे नेक्स सीन में हम साइरस के द्वारा एक और्गनाईस कीवी ऑक्षन कम पार्टी देख पाती है असल में साइरस एक बहुती मशूर आदमी है साती में साइरस गेमिंग और्गनाईजेशन का बी हैड है वहीं बाहर चुपके से कैथरिन भी पार्टी में जाने वाले लोगों पर नजर रख रही थी कि तब ही कैथरिन वापस से डॉक्टर वैस्ट लेक को नोटिस कर दी है जो कि मार्गरेट को पार्टी में विना इंविटेशन के अंदर ले का जाता है हम अंदर पा कि मुझे एक छोटी टीम की जरूरत है इस केस को सौल्फ करने के लिए तो मारकस बोलता है हम इस बारे में इस औक्षन के बाद बात करते हैं यह सुन हैरी यहां से निकलने लगता है कि तब हैरी कैथरीन को चुपके से एक रूम में गुस्तावा देखता है लेकिन हैरी इसे इस चके से निकल जाता है वहीं अब साइरस भी उस रूम में आता है असल में साइरस को नहीं और तो किसा संबंध मनाना अच्छा लगता था इसलिए आज वेट स्लेक साइरस के पास मारकरिट को लाया था यहां यह सब चुपके से कैथरीन देख रही थी इस चके साइरस को मारकरिट पसंद नहीं आती लेकिन फिर भी साइरस उस लड़की की फोटो क्लिक करके यहां से चला जाता है असल में साइरस जिन भी लड़की उसे मिलता था वो उनकी फोटो क्लिक कर लेता था इसके बाद हम हैरी को अपने घर में आता देखते हैं यहां हैरी देखता है कि प्रेडरिक ने हैरी के घर के धजिया उड़ा दी थी और जोर से गाना बजा कर डांस कर रहा था ये सब देख हैरी प्रेडरिक को इस चगे से निकाल देता है अब नेक्स सीन में हम हैरी के न्यू टीम को देखती है चुकि अभी फिलाल हुए लैना जैसे केसिस और पूरे 9 सा से लैसलाई और दोनों का ही अबोशन होने वाला था इसलिए अब मैं उससे ही पूछताच करनी होगी जिसके बाद नेक्स सीन में ये दोनों डॉक्टर वैट्सलिक से मिलने उसके घज आते हैं यहां वैट्सलिक अपने पेशिंट के किसी बीडिटेल्स को बताने को राजी नहीं था ताकि पेशिंट की डिटेल्स को पने रहे लेकिन वैट्सलिक यह जरूर बताता है कि लैसलाई से मैं कभी नहीं मिला था जरूर वो मेरे हॉस्पिटल में आई होगी और मेरे अंडर किसी कलीक त्वारा उसका अबोशन प्रोसेस हुआ होगा या फिर वो किसी और स कंसल्ट करने आई होगी तभी कैतरीन वैट्सलिक की साथ फोटो नोटिस का दी है और पूछती है कि क्या आप साइरस को जान दे हैं तो इस पर वैट्सलिक बताता है कि साइरस और मैं बहुत पहले मिले थे और हमारा एक एंजियो है और उस एंजियो में साइरस हमें होता है कि सायरस एक पहुती है आदमी है चो कि आंध बच्चों के लिए पहुत से काम करता है लेकिन अजEEब बात है कि साइरस पूछूटान跟你 में फंड भी करता है तो वेट्स लेग बताता है कि हम बस अवोशन नहीं बलकि और भी काम कातें हैं और उनमें से एक है embature बर्थ रि Probst War और उसी में सारेस हमें फंड करता है। तबी कैतरिन वेट्सलेक से पूछती है कि क्या वेट्सलेक अभी घर में अकेला है। तो इस पर वेट्सलेक हाम में जवाब देता है। वेटसलिक की बास सुन कैथरिन बताती है कि मैंने घर में गुसने से पहले किसी को खड़की से जागतावा देखा था और मैं श्यूर हो कि वो आप नहीं थी इसलिए कि मैं एक बार आपका घर चेक कर सकती हूँ कैथरीन की बास सुन वेट्सलिक पूछता है कि क्या आपके पास मेरी किलाब कोई सर्च वारंट है तो हैरी उटकर कहता है हमारे पास अभी कोई वारंट नहीं है लेकिन नेक्स टाइम आप रेडी रहिएगा क्योंकि हम वारंट के साथ ही वापस आएंगे ऐसा कहकर ये दोनों यहां से निकल जाती है इसके बाद नेक्स सीन में हैरी ओल्गा के पास आता है और कैथरीन की डिवाइस में स्टोर्ड फाइल के बारे में पूछता है तब ओल्गा चेक करके साइरस की आउक्शन पार्टी में कैथरीन दोरा उस डिवाइस से रिकॉड़िट साइरस, मार्गनिट और वैट्सलेक की विडियो दिखा दी है यहां ओल्गा बताती है कि कैथरीन ने हर चके साइरस का पीछा करके उसे रिकॉड किया है तो अब यह सुन हैरी वापस से अपने डिपार्टमेंट आता है और यहां कैथरीन को अपने डेक्स पर ही पाता है कैथरीन अपना काम करके अपने डेक्स को लॉक करके इस चगे से निकल जाती है और कैतरिन के जाते ही हैरी कैतरिन के डेक्स का पीछे वाला लकडी हटा कर उसके डेक्स में रखी फाइल चेक कने लगता है कई सारी पुरानी फोटोस मिलती है इसमें साइरस एक छोटी बच्ची और एक गन से डिस्ट्रोइड हुए आत्मी के सर की फोटो देख पाती है ये सारी ही टीटिल्स कहीं न कहीं बरगन की थी तो अब नेक्स्ट हैरी बरगन के लिए निकल जाता है यहाँ ट्रेन में हैरी मैथियास से भी मिलता है मैथियास बताता है कि असल में मैं दो स्टेशन बाद इस ट्रेन से उतने वाला हूँ मैथियास हैरी को ये भी बताता है कि मैं हॉर्मोन रेस्टोरेशन के रिसर्च के लिए जा रहा हूँ जो कि तीन दिन का होने वाला है इसे सुन हैरी कहता है मुझे लगता था कि तुम एक प्लास्टिक सर्जन हो तो मैथियास बताता है कि कॉस्मेटिक सर्जरी को भी अपडेट होना पड़ता है और अगर हम हॉर्मोस के तुरू लोगों को जवान बनाने में काम्याब हुए तो इससे बड़ी उपलब्दी की ब बादा किया था वहीं पैलर में हम ओलेग को देखती है चुकि हैरी का इंतजार कर रहा था और फिर हैरी के ना आने पर ओलेग मलीसा के साथ वापस घर चला जाता है वापस से हम मैथियास को देखती है जो कि ओलेग को कॉल करके बोलता है कि हैरी ने मुझे कल रात मैसिज कि जाता कि वो आ नहीं सकता और उसे ट्रिप कैंसल करनी पड़ रही है लेकिन मैंने वो मैसेच नहीं देखा और इसलिए मैथियास औलिक से माफी मांगता है जिसके बाद जब मैथियास कॉल कट करता है तब हैरी बोलता है कि तुम्हें मेरे लिए उनसे जूट पूलने की कोई जरुरत नहीं लेकिन यहां हम मैथियास के बीवियर से समझ पाते हैं कि मैथियास वाकई एक अच्छा आदमी है जो कि अपनी रिस्पॉंसिबिलिटी से पीछे नहीं भागता और शायद इसलिए मैलिसा ने हैरी की जगे मैथियास को चुना अब हम देखते हैं कि मैथियास अपने स्टेशन में उता जाता है वहीं कुछ देर बाद हैरी भी बर्गिन पहुंच जाता है बर्गिन पहुंचते ही सबसे पहले हैरी लाइला के हस्बेंट साइमन से मिलता है साइमन हैरी को बताता है कि पहले मेरा खांदा नदी के उस पार सारी जमीनों का मालिक हुआ ग किये और फिर एक साल के अंदर ही सायरस ने हमें हमारी कम्पनी से निकाल पेखा और सारे जमीनों का मालिक बन सब कुछ पेच दिया इससे सुन हैरी पूचता है कि क्या कोई कैथरी नाम की लेडी आप से मिलने कभी आई थी तो इस पर सायमन मरा कर देता है आगे सायमन बताता है कि मुझे तो मेरी वाइप और सायरस के बीच में लगता था कि कुछ रिलेशन है बड़ इसका मैं कभी पता नहीं कर पाया हैरी पूचता है कि क्या आपकी वाइप ने को विजट किया था तो इस पर सायमन कहता है हाँ उस चुछ मौट आन था इसे सुन हैरी थोड़ा हैरान होता है और पूछता है कि क्या आपकी वाइफ की कभी वेट सलिक से मुलाकात हुई थी तो वेट सलिक की फोटो देख साइमन कहता है नहीं हैरी आगे पूछता है कि आपकी वाइब के कीज का इंचाज कौन था साइमन बताता है कि उसका नाम मैरिक था लेकिन मैरिक मेरी वाइब के मने के एक साल बाद ही सुसाइट करके मारा गया तभी हम फ्लैश पैक में देखते हैं कि मैरिक जब नहरा होता है तबी वो अपने घर में किसी के आने की अवास सुनता है और फिर बात्रूम से आका देखता है कि घर में किसी के आने के पैरों के निशान है यहां मैरिक को एक लेटर मिलता है जो कि उस स्नोमैन के लगा था इसमें उस किलर ने मैरिक से मिलने के बारे में लिखा वा था आगे नेक्सीन में हम मैरिक को अपने ओफिस में देखते हैं, यहाँ पर मैरिक लाइला के अबोशन के बारे में जानने के लिए हॉस्पिटल को कॉल काता है और अपनी अपॉइन्मेंट डॉक्टर से पिक्स कर लेता है, हम देखते हैं कि डिपार्टमेंट के लोग साम का बड़े स लेकिन मैरिक को इसमें कोई इंटरस्ट नहीं था, इसलिए मैरिक किड्की से निकल कर बहाँ चला जाता है, आगे हम परिजेंट में हैरी को साम के साम के साथ देखती हैं, साम हैरी को बताता है कि मैरिक को कभी भी नॉर्मल लोगों की तरह जीना पसंद नहीं था वो अपना जादा समय अकेले बिताता था और कभी भी प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करता था जिस कारण मैरी को बहुत बार सस्पेंड भी किया गया था मैरी को देखकर हमें हमेशा ऐसा लगता था कि वो बहुत अकेला है और कभी ना कभी वो सुसाइट ही करकर मरेगा और एक दिन ऐसा ही हुआ मैरीक ने एक गन से अपने सर को उड़ा कर बहुत पहरे में के साथ सुसाइट कर लिया हैरी मैरी की सुसाइट फोटो दिखा कर पूछता है कि जमीन में कुछ काली छोटी छोटी चीज़े गिरिवी है आगर ये चीज क्या है तो सैम बताता है के कहता है मैरीक को उसके वाइट मेलनी ने शादी के एक साल बाद ही छोट दिया था लेकिन मैरीक की एक बेटी थी पर मैं यह नहीं जानता कि वो बच्ची अब कहा है वही हम फ्लैश पैक से देखते हैं कि किलर ने मैरीक का चारा एक मोटी गन से उड़ा कर उसके सर में वह मैरीक के हाथों में वो गन रग दी थी ताकि लोगों को ऐसा लगे कि मैरीक ने सुसाइट किया है नेक सीन में हम कैथरीन को आफिस में अपना ड्रॉर खुलता हुआ देखती है यहां कैथरीन को उसकी फाइल नहीं मिलती जिसे देख कैथरीन समझ जाती है कि हैरी कैथरीन क गया था वहीं दूसरी तरफ बर्गन में हैरी मैरी के घर पहुंच जाता है तब ही हम देखते हैं कि लैना का फोन कोई आदमी चारजिंग में लगाता है और यहां लैना के फोन ओन हो देंका सिग्नल ऑल्गा के पास आ जाता है इसे बताने के लिए ऑल्गा हैरी के डेक्स पे कॉल करती है जिसे की हैरी के न होने पर कैथरीन पिक करती है और का कैथरीन को बताती है कि मुझे लैना के मोबाइल का एक्टिव होने का लोकेशन मिला है और यह लोकेशन वैट्सलेक के घर का है तो अब कैथरीन वैट्सलेक के घर निकल जाती है वहीं दूसरी तर डीप फ्रीजर में टेप से चिपकावा था और फोन साइलेंट में था दूसी तरफ हैरी मैरी के घर में चछ से अंदर गुसाता है वहीं पहलर में हैरी वैटसले के घर में लैना का फोन ढून रही होती है दूसी तरफ हैरी को एक बच्ची की फोटो मैरी के घर में मिलती है औ और यहां कैथरीन को वैट्सलेक सेम अपने फादर की तरह मरा हुआ दिखता है और यह देख कैथरीन शौक हो जाती है वही हम वापस से वैट्सलेक के घर में बना एक स्नूमेन देखती है इसके बाद मौनिंग में साइरस को खबर मिल जाती है कि वैट्सलेक मर चुका है और म ओफिसर मारकस आकर हैरी को बताता है कि कैथरीन को सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि कैथरीन बिना किसी प्रोटोकॉल के इस्ट के जबदस्थ से घुसाई है इसे सुन हैरी कहता है ऐसा कैसे हो सकता है जिस तरह से बॉड़ी मिली है उस तरह से कोई भी आत्मी खुद को सामने क एंगल से माने पर ही अपना सेर उड़ा सकता है तो हेड कहता है उसकी जाच हम कर लेंगे लेकिन प्रोटोकॉल के हिसाब से ये एक सुसाइट है और केस क्लोज हो चुका है तबी हैरी यहां एक सीग्रेट पर्प में धसावा देख पाता है जिसके कुछ देर बाद हम मैलिसा क कॉल पर बताता सुन पाती है कि ओलेग घर से भाग चुका है और मेरे मैसेज का रिप्लाई भी नहीं कर रहा है अब वापस से सीन आता है हैरी पर जो कि मैरिक और वेटसलिक की फोटो देख रहा था यहां हैरी रायन से इन फोटो को लेकर यहां से निकल जाता है जिसके बा पीन नहीं था इसजी सुन हैरी कहता है बिल्कुल तुम्हारे पिता की तरह है तो यह सुन कैतरीन के आँंखों में आज आ जाती हैी है मिरे पिता नहीं किया था कैतरीन की बासओं है livres for help मेसी निन्लों कि भी आपड़ बहुत टाइव क्यक्ण performed cáchल रहा साt नौ साल पहले बर्गन से शुडू हुए थे तब सायरस और वेट्सलिक एक साथ थे लेकिन वेट्सलिक ने किसी का भी मर्टर नहीं किया क्योंकि वेट्सलिक हमारे किसी भी विक्तम के अवाशन में मौजूदी नहीं था और सारी ही विक्तम ने अपना अवाशन फिर कहीं और से करवाया था इसे सुन हैरी कहता है लैना और दो हपते पहले गुम हुई लेडी की बॉड़ी के पीसिस पुलिस को वैट स्लेक के घर में मिले हैं कैथरीन कहती है जरूर साइरस ने ये सब किया है ताकि वैट स्लेक को फजा कर खुद बच जाए आगे कैथरीन हैरी से पूच आ जाए लेकिन हैरी इसे नहीं पीता और कैथरीन को सांथ बना देते वे यहां से निकल जाता है इसके बाद हम एक अंज़ान आदमे को स्नो मैं बनाता वा देखती है और इसके कुछ तेर बाद कैथरीन जब अपने घर से बहार निकलती है तब वो तीन लेयर वाला स्नो मै notice का दी है, लेकिन इसी snowman के पीछे हमें killer वाला snowman भी दिखता है next scene में Harry अपने घर में गाना सुन रा होता है, कि तबी Malissa Harry को आकर बता दी है कि Aulaegh से भाग चुका है लेकिन मैं जानती हού कि वो कहां है असल में Aulaegh से भाग कर अपने दोस्त के घर गया है और मैंने ऐंलेक से बात भी कर ली है वहीं पेलर में मार्गरेट की मदद से कैथरीन साइरस के दौरा ओर्गनायस की भी पाटी में पहुंचती है और साइरस को स्पीच देने के बाद अप्रोच कर दी है तो साइरस अपने सैकरेटरी को सब कुछ रिकॉर्ड कर सकी, साथी में कैथरीन तक्ये की नीचे अपनी गन भी छिपा देती है, दूसरी तरफ मैलिसा को मैथियस का कॉल आता है, मैथियस मैलिसा को कहता है, कि मैंने तुम्हें घर पर कॉल किया था, ये बताने के लिए कि अभी तक मुझे कोई खबर नहीं मि आगे मैलिसा कहती है, मुझे औलिक का पता चल गया है, तो तुम चिंता मत करो, यहां मैथियस बताता है कि मैं कल सुबह ही घर वापस आ रहा हूँ, ऐसा कहकर मैथियस ऑक्वर्ड होते हुए कॉल कार्ट देता है, और अब मैलिसा कॉल कार्ट होने के बाद वाश्रूम में चली जाती है, वाश्रूम में मैलिसा मैथियस के प्रिस्क्राइब मैडिसन को देख लेती है, जिसके बाद बाहर आकर मैलिसा हैरी से पूछती है, तुमने मैडिसन के प्रिस्क्रिप्शन आकर मैथियस से ही क्यों ली, ऐसा गयकर मैलिसा यहां से निकल जाती है, वही हम को भी poison inject कर देता है और इसके बाद killer bed पर एक plastic की sheet बिचा कर Catherine की finger को काट कर अलग कर देता है जिसके बाद Catherine के department से मिले उस device को Catherine के fingerprint से unlock करता है और ये scene यहीं cut हो जाता है इसके कुछ तेर बाद Cyrus अपनी party से निकल कर Catherine के room में आता है लेकिन यहाँ Catherine नहीं थी अवर मौनिंग में हैरी को देख पाती है जो कि कौफी पीते वे बाहर देख रहा था तबी यहां हैरी अपने घर के नीचे कैथिन की कार को नोटिस करता है और इस कार के उपर एक स्नूमेन बनावा था ये देख हैरी जल्दी से उस कार के पास जाकर उस कार को खोलता है और यहां हैरी को कैथिन क डेट बॉडी मिलती है लेकिन इस बॉडी में Harry Catherine की गटी भी फिंगर को नोटिस नहीं करता अब हम नेक्स सीन में Harry और Ryan को Olga के पास देख पाते हैं यहां Olga Catherine के डिवाइस की डाटा को देखती हैं और इन्हें Catherine की रिकॉर्ड इडीन एक लास्ट वीडियो मिलती है इस वीडियो को देखने से पहले Harry Ryan को Catherine के call details निकालने कहता है और फिर उस recorded वीडियो को देखने लगता है इस वीडियो में हम Steve को देख पाते हैं जिसे की Catherine ने record किया था ये वीडियो देख Harry Steve के पास आता है और कहता है तुमने पूछ साच के टाइम में मुझे बताया था कि Lana अकेले ही वेट्स लेक के पास गई थी बलकि ऐसा नहीं था असल में तुम भी Lana के साथ डॉक्टर विजिट में गए थे और ये बात मैंने Catherine की recorded वीडियो में सुनी है तो अब Steve बताता है कि Annie मेरी बच्ची नहीं है और Lana का affair किसी गैर मर्द के साथ था जिस कारण मेरी Lana से हमे मैं समझ गया कि Lana मुसे बहुत टाइम से चीट करती आ रही थी लेकिन फिर ऐनी के अच्छे भविश्य के लिए मैंने इस पास से मूव ओन कर लिया क्योंकि मैं ऐनी को अपनी ही बेटी की तरह मानता हूँ बेशक उसके अंदर मेरा खून नहीं है लेकिन वो मेरी ही बच्च लिया लेकिन हम दोनों कभी वेट स्लीक से मिले ही नहीं बलकि हम दोनों उस दिन एक हॉर्मन स्पेशलिस्ट से मिले थे हैरी ये सुन उस हॉर्मन स्पेशलिस्ट का नाम पूछता है और ये सीन यहीं कट हो जाता है वहीं कुछ देर बाद हम मैलिसा को देख पाती है जिसे क हैरी का कॉल आ रहा था कि तभी मैथियास भी अपनी ट्रिप से वापस आ जाता है और मैथियास के यहां आने के कारण मैलिसा हैरी का कॉल नहीं उठाती मैथियास मैलिसा से औलिक के बारे में पूछता है तो मैलिसा बताती है कि औलिक अभी स्कूल में है यहां मैलिसा पूछत और यहां हैरी को सारी विक्टम्स के साथ-साथ ओलेग और मैलिसा की डिटिल्स मिलती हैं वहीं पैलर में मै único यास, ओलेग को स्कूल से पिक कर लेता है मर्म comment और इसे अंद्व मैलिसा का फोन रिंग होता है इसके बाद सीन आता है वापस से मैथियास पर मैथियास ओलिक से कहता है तुम में और मुझ में एक चीज कॉमन है और वो ये कि हम दोनों को ही हमारे असली पादर का नाम नहीं पता यहाँ पर मैथियास ओलिक को भी वियोशी का इंजेक्शन इंजेक्ट कर देता है दूसरे तरफ राइन हैरी के कहने पर मैथियास का फोन ट्रेक करके हैरी को बताता है कि मैथियास टैली मांग की तरफ जा रहा है और इस चके सिर्फ एक ही घर है और वो घर मैथियास के नाम पर है लेकिन बहुत पहले वो घर इंस्पेक्टर जॉनस के नाम से रिजिस्टर था और मैथियास की मॉम का नाम सैरा है जिसने सुसाइट करके जान ले ली थी और उसके बाद मैथियास एक औरफनेज में बढ़ा हुआ हम देख पाती हैं कि ये वही घर है जहां से मुवी स्टार्ट हुई थी और अब हैरी भी उस घर की और जा रहा होता है नेक्स सीन में हैरी इस घर में पहुँच जाता है और कैथरीन की उंगली को गेट पर पाता है इसके बाद हैरी अंदर आकर मैलिसा का पौन रिंग करता है और आवाज सुनते वे हैरी उपर की और पहुँचता है और इस चगे हैरी को मैलिसा का पौन मिल जाता है लेकिन पिर तब हैरी को नीचे से कुछ आवाज आने लगती है ये आवाज सुन हैरी नीचे आता है नीचे आकर हैरी देखता है कि मैथियास ने मैलिसा और ओलेक को बांध रखा था साथी में मैथियास ने मैलिसा पर अपना वही वेपन लगा रखा था जिससे वो अपने victims के शरीर को काटा करता था यहां Mathias Harry से कुछ सवाल पूचता है जैसे कि Jonas Mathias यानी Alex के साथ बच्पन में पूचता था सबसे पहले Mathias पूचता है कि अगर Annie को पता चल गया कि Steve उसका असली फादर नहीं है तो क्या होगा Harry जवाब देता है कि Annie फिर भी अपने पिता से प्यार करती रहेगी Harry का जवाब Mathias को सही नहीं लगता इसलिए Mathias वायर को छोटा करने लगता है इसके बात Mathias पूचता है कि लेजलाई को अपने पेट में पल रहे बच्चे के पिता के बारे में नहीं पता था तो क्या इसी कारण से लेजलाई अपने बच्चे को मानी का अधिकार रखती है इस पर Harry जवाब देता है कि ये लेजलाई की चॉइस थी ये भी जवाब Mathias को पसंद नहीं आता और Mathias मेलिसा की वायर को और छोटी करने लगता है कि तबी Harry जवाब देता है शायद लेजलाई एक डरपोक औरत थी ये सुन Mathias रुख जाता है और कहता है Harry का क्या Harry तुम्हारे पास वो थी जिससे तुम प्यार करते थे यानि कि मैलिसा तुम्हारे पास एक बेटा भी था जो तुम्हें चाता है लेकिन फिर भी तुमने इन दोनों को छोड़ दिया ये सुन हैरी बोलता है मैलिसा और ओलेग मुझे अच्छा डिजर्व करते थे लेकिन ये भी जवाब मैथियास को पसंद नहीं आता और वो रसी को बहुत ही छोटा कर देता है जिससे कि मैलिसा का गला कटने ही वाला था कि तभी हैरी बोल पड़ता है क्योंकि मैं सेल्फिश था मेरे दिल में इनके लिए जगर नहीं थी हैरी की बास सुन यहां मैथियास बताता है कि जब मैंने पहली बार तुम्हारे बारे में निउस में बढ़ा था तो मुझे लगा कि तुम्हें एक अच्छे ऑफिसर होने के साथ साथ एक अच्छे बॉइफ्रेंड और एक अच्छे बाप भी हो लेकिन फिर मुझे पता चला कि तुम्हारी नीजी जिनकी बहुती बेकार है ऐसा कहकर मैथियास आगे बोलता है अब आकरी सवाल अच्छे बाद इन दोनों में खूब चीना जप्टी होती है और फिर मैथियास यहां से भाग जाता है मैथियास के जाते ही हैरी मैलिसा का टेप अटाता है यहां मैलिसा हैरी को मैथियास को मार डालने का कहती है तो इसे सुन हैरी मैथियास को ढूंते वे उसी जगे जब पहुंचता है जहां एलिक्स यानि कि मैथियास की मॉम ने सुसाइट किया था तबी मैथियास दूर से हैरी पर गोली चला देता है और यहां हैरी नीचे गे जाता है हैरी मैथियास से कहता है तुम गलत हो तुमारी मॉम नहीं बलकि तुमारे फादर तुमें नहीं चाते थे अगर तुम पैदा नहीं होते तो ये तुमारे फादर के लिए अच्छा होता मैथियास की बात सुन हैरी मैथियास की और गन तांते वे आगे बढ़ने लगता है कि तभी मैथियास फिसल कर पानी में गिर जाता है और यहां मैथियास पानी में बह जाता है जिसे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि मैथियास मारा गया इसके बाद हैरी वापस से मैलिसा और ओलेक के पास आता है फिर हम कुछ दिनों बाद हैरी को पुलिस डिपार्टमेंट में देखते हैं जिसके साथ ये मूवी एंड हो जाती है दोस्तो मूवी से हम समझ पाते हैं कि मैथ्यास उर्फ आलेक्स अपने बच्पन के ट्रॉमेटिक इवेंट्स के कारण बहुत ही जादा ट्रॉमाटाइज था और ये ट्रॉमा उसके लिए इतना घहरा था कि वो बड़े होने के बाद भी इससे बाहर नहीं निकल पाया और वो औरते जो अपने पती और एक बच्चे के बावजूद भी दूसरे आदमियों के साथ गयर संबंद बना दी थी उनको डूंडूंड के मारा कहता था और उनी में से लाइला, लैसलाई और बागी सारे औरते भी शामिल थी और मैथ्यास अपने मने तक सरिफ अपनी का दोशी मानता था, वो सोसता था कि अगर उसकी मौम किसी गयर आतमी के साथ संबंद में नहीं आये होती, तो शायद आज उसकी भी जिन्दगी नौर्मल होती और वो भी एक अच्छा फ्यूचर जी पाता, वैसे अगर मैथ्यास चाता तो अपने ट्रॉमा से रिकवर होके एक अच्छी जिन्दगी जी सकता था, क्योंकि मैथ्यास एक बहुत ही अच्छा डॉक्टर था, लेकिन फिर भी उसने एक गलत रहा चूज की, तो इस पर आप लोगों का क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं, होब है कि आपको ये मुवी पसंद आई होग अगर वीडियो पसंद आता है, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सिस्क्राइब करें, मिलते हैं ऐसे ही एक और मज़ितार वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें